हेलो फ्रेंड्स, एक नई यूट्यूब वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक नई वीडियो और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर ये वीडियो है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है दोस्तों? जी हाँ, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बिल्कुल सही आप सोच रहे हैं, Snipping Tool टॉपिक। ये जो टॉपिक है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है और यूज़फुल होती भी है। यदि आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, पब्लिक सेक्टर में काम करते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में काम करते हैं, कहीं भी काम करते हैं या फिर कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं, कहीं भी कुछ भी, तो दोस्तों कभी-कभी ऐसी रिक्वायरमेंट आ जाती है कि किसी को हमें क्या करना पड़ता है, कुछ स्क्रीन को क्रॉप करके हमें उनके पास सेंड करना पड़ता है। यदि हम Snipping Tool के बारे में नहीं जानेंगे तो हमें इंटायर पेज ही भेजना पड़ेगा, जो चीज़ हम नहीं चाहते वो भी उनके पास चला जाएगा प्रिंट स्क्रीन के माध्यम से। लेकिन जब प्रिंट स्क्रीन आप करिएगा तो आपका पूरा इंटायर पेज ही उनके पास सेंड करने से जाएगा। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि जो चीज़ वो चाहते हैं उसी को हम भेजें उनके पास, उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है Snipping Tool. तो आइए हम लोग देखते हैं उसका यूज़ हम लोग करते हैं कैसे हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो वही एक ही बात, चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो दोस्तों आइए हम लोग देखते हैं Snipping Tool को कैसे हम लोग यूज़ करते हैं, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, सर्च बार में से Snipping Tool को हम लोग क्या करेंगे, सर्च करेंगे। Snipping Tool ये देखिए आ गया। हम इसको क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे। ओपन कर लिए, ये देखिए। अब हमें क्या करना है, हमें इस पूरे इंटायर पेज में से ये चीज को कट करके क्रॉप करके हमें भेजना है। तो हम कैसे भेजेंगे ये देखते हैं। यहाँ न्यू पर क्लिक करेंगे, ये हो गया, इसको हम साइड कर देंगे। हम क्या करेंगे, ये देखिए हम न्यू पे क्लिक किए, हमारा जो स्क्रीन था देखिए मतलब हेजी टाइप का हो गया है ना, ब्लर टाइप का। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ से हमें जिस चीज़ को भेजना है पूरे पेज में से हम उसको ऐसे सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद छोड़ देंगे, ये कॉपी हो गया है ना। अब जिस किसी को भी हमें भेजना है हम क्या करेंगे, नॉर्मली उसको पेस्ट करेंगे। मैं एग्जांपल दिखाता हूँ, पेंट प्रिंट ओपन किया, मैंने इस screenshot को ले रखा है। अब हमने, हमें क्या करना है, नॉर्मली हमें किसी को भेजना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पेस्ट। देखिए सिर्फ वही चीज़ आई है और कुछ भी नहीं आया। ऐसा नहीं दोस्तों सिर्फ आप वहीं से, आप कहीं से भी Snipping Tool का यूज़ करके आप कर सकते हैं। न्यू, फिर देखिए इसका, अब हमें ये चीज़ भेजना है तो ये देखिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ये देखिए आ गई है ना। तो Snipping Tool का यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से उसी चीज़ को आप किसी के पास भेजेंगे जो उसके लिए ज़रूरी है, और जो अननेसेसरी है, जो आप नहीं चाहते हैं, आप वो चीज़ उनके पास नहीं जाएगी। और हाँ दोस्तों, मैं आपको और भी एग्जांपल्स लेके दिखाता हूँ। सपोज़ हमने एक्सेल में कुछ करा है, सपोज़ ये, और हमें screenshot भेजना है सिर्फ इसका, इधर में मेरे और कुछ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं जो कुछ लिखे, मैं नहीं चाहता कि वो उनके पास जाए, तो हम क्या करेंगे, Snipping Tool का यूज़ करेंगे, न्यू पर जाएंगे और सिर्फ इसी को हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए कॉपी हो गई। अब हम क्या करेंगे, उनको यहाँ आके पेस्ट कर, कंट्रोल वी, पेस्ट का मतलब कंट्रोल वी, या राइट क्लिक करके पेस्ट भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो वो चीज पर्टिकुलर चीज़ ही वहाँ उनके पास जाएगी जो हम उन्हें भेजेंगे, अदर्स नहीं जाएंगे, ठीक है दोस्तों। कुछ भी आप यहाँ से भी फिर से इस पर, लेकिन इसमें क्या हो करना पड़ता है, बार बार Snipping Tool को क्लिक करना पड़ता है। न्यू पे जाएंगे तो वो ऑप्शन हमें हमारे पास आ जाएगा, हम उसे यहाँ से कहीं भी सेंड कर सकेंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, यदि हम चाहते हैं कि बार बार हमें Snipping Tool का यूज़ ना करना पड़े तो हम Snipping Tool का यूज़ नहीं करके भी कर सकते हैं, लेकिन करेंगे Snipping Tool के, लेकिन शॉर्टकट कीज़ के माध्यम से। इसको हम क्लोज कर देते हैं, ये नो कर देते हैं, ठीक है। ये हमारे पास अब देखिए, मतलब कि हमारे पास Snipping Tool अब ओपन नहीं है। अब हम न्यू कहाँ से जाएंगे, तो कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे। आइए, सपोज़ ये हमारे पास, ये हमें यहाँ से कुछ कटिंग करके भेजना है तो हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे। बहुत ही आसान है दोस्तों शॉर्टकट की। आपके लैपटॉप में एक बटन होगा जिसका नाम होगा विंडोज़। विंडोज़ को Windows plus shift plus S, Windows plus shift plus S, देखिए ये ऑप्शन आ गया। और आप जिसे भी सेंड करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे नॉर्मली, और ये देखिए अब आप इसे क्या करेंगे, यहाँ पे है ना। तो शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं आप विदाउट Snipping Tool को खोले ही, ओपन किए किए बगैर आप Windows plus shift plus S, क्या है, Windows plus shift plus S, ये देखिए। तो आप आराम से नॉर्मली इसको सेलेक्ट करके यहाँ से कुछ भी कहीं भी भेज सकते हैं। तो ये था पूरा यूज़ किसका, Snipping Tool का। शॉर्टकट कीज से लेके हमने पूरी डिटेल्स जान ली इस वीडियोस के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो कैसा रहा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और अभी तक यदि आप नहीं जानते थे तो आप इस Snipping Tool का यूज़ करके आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो में ऐसे ही गुरुत्वपूर्ण वीडियो के संग। तब तक के लिए thank you, thank you very much. और हाँ दोस्तों, चैनल को यदि Subscribe नहीं किया है तो बगैर देरी किए हुए, देरी ना करिए, चैनल को Subscribe करिए, वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। वीडियो कैसा रहा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। हमें आपके कमेंट का वेट, इंतजार रहेगा, ठीक है दोस्तों। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।